Hello students, welcome to JK exam cracker. आज बहुत दिनों बाद मेरा आपके साथ इंट्रोडक्शन इंटरेक्शन हो रहा है और इस जो आ, जो मेरा टॉपिक है आज का वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक और जो बच्चे के क्वेरी है आज के टाइम पे that is online versus offline. ठीक है, बहुत सारे बच्चों की क्वेरी है, बहुत सारे बच्चे अपना मैसेज करते रहते हैं और बोलते हैं कि सर ऑफलाइन जाएं या ऑनलाइन जाएं। ठीक है, तो मैं दोनों में से किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि you have to go to for online और you have to go for offline. तो मेरा यहाँ पे जो लेक्चर है, जो मेरा बेसिकली इस वीडियो में आपको मोटो है, that is the difference between online versus offline. Clear है? बात करेंगे आपके jkpwd का जो एग्जाम होने वाला है jkssb के through. Now JKSSB PWD, PWD JE civil vacancy, ठीक है, now je civil, ठीक है। इसका हमने बैच भी आपके यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है jkssb PWD je civil, और इस बैच के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट ऑलरेडी एनरोल्ड भी हैं, बहुत सारी क्वेरीज भी आती हैं बच्चों की और बच्चे बोलते हैं कि सर आ, आपका offline centre, yes we have an offline centre, लेकिन हम बेसिकली जो अपना जेई का मॉड्यूल है, जो पीडब्ल्यूडी हमारे je civil के बच्चे हैं, इसका जो हमने मॉड्यूल चलाया हुआ है that is completely online. वो बेटा हमने कंप्लीटली अपना ऑनलाइन मॉड्यूल ही चलाया हुआ है। इसके पीछे रीज़न क्या है, मुझे ऑनलाइन मॉड्यूल क्यों आपको देना, क्यों, क्या हम आपको ऑफलाइन प्रोवाइड नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। We have a dedicated team, ठीक है, हमारे पास डेडिकेटेड टीम है पूरा, जिनके पास अपना लॉट ऑफ अपना एक्सपीरियंस है, ठीक है, उन्होंने अपने वेरियस एग्जाम क्वालिफाइड किए और जो इतने सालों से आ, आ, जो इंडिया का कोना कोना है वहाँ तक पढ़ाया उन्होंने, तो हम भी आपको ऑफलाइन प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन अभी देखो सिचुएशन आप समझिए, सिचुएशन क्या है बच्चों, सिचुएशन ये है कि आपकी जो टेंटेटिव डेट दी है that is May and, ठीक है, मई के एंड में आपका एग्जाम होना है, मई के एंड में आपका एग्जाम होना है। अभी तक सिलेबस उसने वैसे प्री डिफाइन नहीं किया है, हम अभी तक ये मान रहे हैं कि जो प्रीवियस ईयर्स में जो हमारा सिलेबस होता था वो सेम सिलेबस यहाँ पे हो, ये भी हमने, हमने माना है और उसी को मानते हुए हम आगे चल भी रहे हैं। लेकिन, लेकिन आ, थोड़ा may be little bit change होगा तो ज़्यादा होगा नहीं, ठीक है। जब आएगा तो उसके बारे में एक डिटेल वीडियो मेरा आएगा कि अब मैं क्या करूं कि मेरा सिलेबस चेंज हो गया, ये मेरा टॉपिक ऐड हुआ, ये हट गया, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। देखो मई एंड में पेपर है आपका, ठीक है, और अभी अब कहाँ पे है, जनवरी फिफ्टीन, फिफ्टींथ ऑफ जनवरी। तो अगर आपके पास, अगर मैं मोटा मोटा हिसाब लगा लूँ यहाँ पे बेटा, तो फरवरी है, मार्च है, अप्रैल है, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई भी लगा सकते हो, तो you have around four month, ठीक है। आपके पास बेटा चार महीने, ठीक है, आपके पास क्या है, चार महीने, ठीक है। और आपको अगर प्रॉपर अपनी स्टडी करनी है, अगर आपको अपनी प्रॉपर स्टडी, मेरी बातों को ध्यान से सुनना, अगर आपको बेटा प्रॉपर स्टडी करनी है तो कम से कम ये लगा लीजिए आपको पचास से साठ दिन अपने रिवीजन के लिए चाहिए, क्योंकि जिस तरह का कॉम्पिटेटिव माहौल आज के टाइम पे है, उसके लिए प्रॉपर रिवीजन का होना ज़रूरी है। अगर प्रॉपर रिवीजन आपने नहीं किया, प्रॉपर बेटा रिवीजन आपने नहीं किया तो आपका सिलेक्शन कभी नहीं हो सकता, ठीक है। बेशक पेपर आप बोलेंगे सर जेई का पेपर है, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन चीज़ों को वहाँ पे ना, आ, सही बिल्कुल डाटा आपको याद होना चाहिए, आपके क्वेश्चंस बनने चाहिए। और एक और कॉम्पिटिटिव माहौल की मैं आपकी बात बता दूं कि कोई सब्जेक्ट मैं यहाँ पे नहीं छोड़ सकता, मैं रिस्क नहीं ले सकता किसी भी सब्जेक्ट को छोड़ने का, ठीक है। अगर मैं किसी सब्जेक्ट को छोड़ता हूँ या उस सब्जेक्ट को मैं छोड़ के चला जाता हूँ, हो सकता है उसी सब्जेक्ट के आपके क्वेश्चन आ जाए, तो मैं वो रिस्क भी यहाँ पे नहीं ले सकता। क्लियर है? चार महीने हैं, चार महीने इसमें से आप अपना यह है कि दो महीने अपना कट कर दो कि भाई मैं दो महीने तो रिवाइज ही करूँगा। मैं फ्रेश बच्चे की बात कर रहा हूँ, बिल्कुल जो फ्रेश है, यानी कि जिसने पहले मान लो पहले पढ़ाई भी नहीं की, यानी कि कभी वो स्टार्ट कर ना, उसके पास बचता है फरवरी मंथ, फरवरी मार्च, ठीक है, फरवरी बचा उसके पास, मार्च बचा, और जनवरी तो आप सोचते विचारते निकाल ही देंगे। पंद्रह दिन हो गए हैं, पंद्रह दिन निकल चुके हैं, पंद्रह और बचे हैं, और सोचने में और निकाल ही दोगे उसको, ठीक है। तो मोटा मोटा ही मान लो आपके पास दो महीने हैं। अगर आपने कहीं पे मान लो आ, आपने बेटा मान लीजिए कहीं पे कि आपने ऑफलाइन बैच अपना ज्वाइन कर लिया, ठीक है, या to join the offline batch, ठीक है। तो मेरे को एक बात बताओ, जो भी अपना ऑफलाइन बैच स्टार्ट करेगा भाई, उसने फर्स्ट डे सब अपना बैच बनाते हैं स्टार्टिंग में, आपको धीरे धीरे मान लो आपकी क्लासेस हो रही हैं, आपको बोला जाएगा दो घंटे मेरा क्लास हो रहा है, चार घंटे क्लास हो रहा है, मान लो दो तीन घंटे क्लासेस हो रही हैं, टू थ्री मान लीजिए, ज़्यादा में टू थ्री छोड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी क्लासेस करा देगा आपको, चार से पाँच घंटे का क्लास, फोर टू फाइव आवर्स। लेकिन मैं ये गारंटी देता हूँ बेटा, जो भी ऑफलाइन बैच स्टार्ट करेगा वो एक से दो महीने तो अपने बैच बनाने में निकाल देगा। और जब बैच बनाए जाते हैं OFFLINE COACHING के अंदर, तो वहाँ पे मेरे आपको ये भी पता है कि एक से दो ही सब्जेक्ट वो कम्प्लीटली कवर करेगा। अगर मान लो आप दो महीने के अंदर, आ, इन टू मंथ, आप दो महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो दो महीने में आप कितना कवर कर लोगे यार, तीन सब्जेक्ट ज़्यादा, चार सब्जेक्ट में ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर लिया। आपको पता है कितना पढ़ना है, सॉइल, सॉइल स्टार्ट हो गया, कितने सेवेंटी टू एट्टी आवर्स की सब्जेक्ट है। मैं सॉइल की बात करूं तो सत्तर से अस्सी घंटे की सब्जेक्ट है सॉइल, ठीक है, लगा लो चार घंटे के हिसाब से, कम से कम बीस दिन लगेगा। कम से कम ऑफलाइन में अगर आप जाते हैं तो इस सब्जेक्ट को कवर करने के लिए बीस दिन लगा लो, ट्वेंटी डेज, ठीक है। सोम का लगा लो, सोम भी सत्तर से अस्सी घंटे की सब्जेक्ट है। और जब बैच स्टार्टिंग करते हैं तो बेटा इसको स्टार्टिंग इसी से होती है और धीरे से चलाना पड़ेगा, ठीक है। तो सत्तर से अस्सी घंटा, मेरे को एक बात बताओ, सत्तर से अस्सी घंटा यानी कि आपने फिर बीस दिन यहाँ पे खराब कर दी। मैं तो कम से कम दिनों की बात कर रहा हूँ, बीस दिन, बीस बीस चालीस, एक एफ एम की लगा लो, फ्लूइड मैकेनिक्स, हाइड्रोलिक्स जो वाला पार्ट है आपका। Now you are talking about the hydraulics, ठीक है, जो हाइड्रोलिक्स है, हाइड्रोलिक्स में तीन पार्ट लगा लो आपने, आप कौन सा, एफ एम लगा लीजिए, ओ सी एफ लगा लीजिए एंड, uh, मशीन, F M, O C M and machine. Clear है? एस एम कितना भी कम कोई पढ़ाएगा, चालीस घंटे पचास घंटे तो भाई पढ़ाएगा ना कोई भी, पचास घंटे। ओ सी एफ कितना भी कम पढ़ाएगा, पंद्रह घंटे पढ़ाएगा कम से कम। मशीन कोई भी कितना भी कम पढ़ाएगा, दस घंटे तो पढ़ाएगा ना, पाँच दस घंटे लगा लो इसको, कितना हो गया पाँच साठ सत्तर, ये भी सेवेंटी फाइव आवर्स हो गया, सेवेंटी फाइव आवर्स, ठीक है। जब ये सेवेंटी फाइव आवर्स आ गया, इसका लगा लो यार कम से कम बीस दिन जाएगा, कितना जाएगा मेरे को बताओ, ट्वेंटी डेज। ये तो मैंने तीन सब्जेक्ट की बात की है, ये मैंने क्या बात, तीन सब्जेक्ट लगा लो बीस बीस साठ, तुम्हारे तो दो महीने निकल गए। तीन सब्जेक्ट में क्या दो ही मंथ के अंदर क्या तीन सब्जेक्ट पढ़ोगे? क्या दो महीने के अंदर आपने तीन सब्जेक्ट कवर किए? मेरे को बताओ दो महीने आपने कवर करवा दिए, ठीक है, टू मंथ, और सब्जेक्ट कितने हुए आपके, तीन सब्जेक्ट। आप खुद ही फ्रस्ट्रेट होने लगोगे बेटा कुछ दिन बाद, क्योंकि एग्जाम डेट जैसे जैसे नज़दीक, अभी आपको लग रहा है कि मेरे पास चार महीना है, मेरे पास साढ़े चार महीने, लेकिन जैसे ही एग्जाम डेट नज़दीक आता जाएगा आपको टेंशन होना शुरू हो जाएगा और आपको पता चलेगा मेरे तो केवल तीन सब्जेक्ट हुए हैं, चार सब्जेक्ट हुए हैं, मेरे दो महीने निकल गए, मैं रिवाइज कब करूँगा, मैं पढ़ूंगा कब, ठीक है। तो ये मैं ऑफलाइन का सिचुएशन बता रहा हूँ, मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा यहाँ पे, मैं ये नहीं बोल रहा कि आ, आप भाई ऑफलाइन मत जाइए, मैं आपको सिचुएशन बता रहा हूँ क्या है, ठीक है। हाँ, मे बी ये भी पॉसिबिलिटी, कुछ बच्चे बोलेंगे सर एग्जाम भी तो पोस्टपोन हो सकता है, बेटा वो एक अलग सिनेरियो है, ठीक है। होने को ये भी हो सकता है एग्जाम दो चार साल बाद हो, भाई ये भी तो हो सकता है, लेकिन एट प्रेजेंट मैं सिनेरियो बता रहा हूँ। और मैं ये भी बता दूं कि 90% बच्चा ऐसा होगा जो ऑलरेडी पढ़ के बैठा हुआ कहीं से, जो पहले कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तैयारी, एक साल किसी ने की होगी, किसी ने दो साल, किसी ने तीन साल, 90% पॉपुलेशन तो ऐसी होगी जो ऑलरेडी पढ़ चुकी है। भाई उनको ऑफलाइन जाने की क्या ज़रूरत है, उनको तो मेरे ख्याल से कोई ज़रूरत नहीं। हो सकता है उनका किसी सब्जेक्ट में मान लो सॉम में कोई डाउट हो, उनका है, कोई वाटर सोर्स में कोई डाउट हो, कोई उनका हाईवे में कोई डाउट हो, उनका एनवायरनमेंट में किसी का डाउट होगा, तो why you are going into the offline classes, why you are wasting your time, तो अपना वेस्ट क्यों कर रहे हैं, ठीक है। अब दूसरी बात मैं ऑनलाइन के यहाँ पे आपको बताता हूँ, ये तो मैं बता रहा हूँ आपको टाइम टेकिंग के हिसाब से। नाउ अगर मैं बेटा ऑनलाइन की मॉड्यूल की बात करूँ तो ऑनलाइन मॉड्यूल में सबसे पहली बात आपके पास क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी, आपके पास सबसे पहले क्या है बेटा यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब ये है कि आप दोपहर में देखो, सुबह देखो, शाम को मन करे शाम को पढ़िए, रात को मन करता है रात को पढ़ सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। आपका मन करता है कि मैं चार घंटे में चार घंटे पढ़ना है, आप चार घंटे पढ़िए। आपका मन करता है आठ घंटे पढ़ने का, आप आठ घंटे पढ़िए। आपका मन करता है दस घंटे पढ़ने का, आप दस घंटे पढ़िए।
भाई इतना ही तो कर सकते हैं ना, चार घंटे पढ़िए, आठ घंटे, जितना मन करे। आप वहाँ पे वीडियो आप कोई देख रहे हैं उसकी स्पीड बढ़ा के देख लीजिए। मान लीजिए वन एक्स पे चला रहे हैं आप, ठीक है, स्पीड नहीं आ रहा है भाई, थोड़ा जल्दी से निकालना है टॉपिक, टू पे एक्स पे चला, दो गुना कर दो स्पीड, टू पॉइंट फाइव x कर लो, कितनी भी स्पीड गुना करके चला सकते हैं उसका। कोई टॉपिक नहीं पढ़ना है उसको स्किप कर सकते हैं। मान लो किसी, मान लो आ, मेरा कोई टॉपिक था एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में मेरे को सेडिमेंटेशन पढ़ना है, बस देखो वहाँ पे कि सेडिमेंटेशन का मेरा टॉपिक ये, वहाँ पे मैं पढ़ लूँगा। तो मेरे पास फ्लेक्सिबिलिटी भी है, मेरे पास टाइम भी है। और अगर मैं ऑनलाइन मॉड्यूल से जाता हूँ तो मैं इतनी गारंटी लेता हूँ कि कम से कम आप डेढ़ से दो महीने के अंदर, डेढ़ से दो महीने के अंदर आप अगर फ्रेशर भी हैं तो अपना सवर सिलेबस आप टाइमली कवर कर लेंगे। क्या करेंगे बच्चे, आप अपने सिलेबस को टाइमली कवर कर लेंगे डेढ़ से दो महीने के अंदर, अगर आप डेडिकेटेड स्टूडेंट हैं और अच्छे से पढ़ रहे हैं, ठीक है। ऑफलाइन में आपने एक बार पढ़ लिया, ऑफलाइन में फिर दिक्कत क्या होगी, ऐसा तो है नहीं कि बार बार जा सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो एक बार पढ़ लिया उसके बाद गए। ऑनलाइन में आपको मान लो कोई टॉपिक है उसमें फिर प्रॉब्लम है तो बार बार देख सकते हैं, कोई टॉपिक भूल गए तब भी देख सकते हैं उसको, ठीक है, उसको तब भी तो देख सकते हैं। ऑनलाइन में आपको आ, आपके नोट्स मिल जाएंगे, वहाँ पे प्रॉपर नोट्स मिलेंगे, ठीक है। आपकी फ्लेक्सिबिलिटी इतनी है, जब मर्जी आप देख सकते हैं, ठीक है। और सबसे बड़े आते हैं टाइम इफेक्टिव भी है। और आज के टाइम में एक और सिचुएशन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पेंडेमिक का सिचुएशन है, कोरोना का। मान लीजिए जस्ट फॉर आपका कोरोना आ गया, ठीक है, आपकी सिटी के अंदर मान लीजिए कहीं कोरोना हो गया और गवर्नमेंट ने वहाँ पे बैन कर दिया कि भाई अब मेरा जो है कोरोना, मैं पंद्रह दिन यहाँ पे पूरा जम्मू सिटी, कोई भी सिटी में जहाँ पे आप कोचिंग कर रहे होंगे ऑफलाइन, कि भाई मैं इस सिटी पे यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं सेंटर्स यानी कि जितने भी है एक्टिविटी सब बंद कर रहे हैं, बीस दिन मान लो लॉकडाउन हो गया, फिर फिर क्या करेंगे आप लोग कि घर में बैठे रहेंगे, वेट करेंगे बीस दिन का? बताइए मेरे को, क्या आप बीस दिन का वेट करेंगे? क्या इस पेंडेमिक के सिचुएशन में आप वहाँ पे बेटा बीस दिन वेट करेंगे? नहीं, मैं बीस दिन का वेट करके आऊँगा। नहीं, आप ये भी रिस्क नहीं ले सकते, तो आपकी तो वहाँ पे पढ़ाई रुक जाएगी। फिर क्या करेंगे आप? फिर क्या करेंगे आप? फिर भी एक क्रिटिकल सिचुएशन आएगी। दूसरा एक ये मेरे बेनिफिट्स हैं। एक और मैं बात करूं यहाँ पे, तो एक और सबसे बड़ा बेनिफिट जो बच्चों यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, that is cost, ठीक है। आप ऑफलाइन में अगर बेटा कहीं भी जाओगे, कॉस्ट की अगर मैं बात करता हूँ, कॉस्ट इफेक्टिवनेस की अगर बेटा मैं बात करूँ, आ, अगर मैं बच्चों कॉस्ट की बात करता हूँ इन टर्म्स ऑफ मनी, तो ये मेरा ऑफलाइन, ठीक है, offline and this is online, ठीक है। ऑफलाइन में आप जहाँ पे भी जाएंगे तो ऑफलाइन में कम से कम आपको फ़ी की मैं बात करूँ तो बीस से तीस हज़ार के बीच में, twenty to thirty thousand, twenty to thirty thousand के बीच में आपको कोई ना कोई सब चार्ज करेंगे। इतना तो आपसे चार्ज फ़ी ले गए, बीस से तीस हज़ार, इससे कम में कोई नहीं करा रहा होगा आपको, नो डाउट। इतने के बीच में आपको चार्ज इफेक्टिव अमाउंट लेने वाले हैं, प्लस आपका फूडिंग, प्लस इसमें फूडिंग का खर्चा ऐड कर लीजिए आप, फूडिंग का प्लस लॉजिंग का, फूडिंग लॉजिंग और एक्स्ट्रा से ऐड कर लीजिए, ठीक है। तो ये और खर्चे आपके वहाँ पे ऐड होंगे, ठीक है। अगर आप वहीं ऑनलाइन मॉड्यूल में जाते हैं तो ऑनलाइन मॉड्यूल के अंदर बेटा क्या मिलेगा आपको, ओनली जो हमारी JK Exam Cracker है पे, उस पर हमने कितने का कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जस्ट थ्री थाउजेंड रुपीज़, तीन हज़ार रुपये का, ठीक है। जो हमारा बेटा कोर्स है वो कितने का है, जस्ट थ्री थाउजेंड रुपी का, थ्री के, थ्री के बोल लीजिए या थ्री थाउजेंड, जस्ट थ्री थाउजेंड। इसमें आपको पूरा कंप्लीट मॉड्यूल मिल रहा है और वैलिडिटी जो मिल रही है यहाँ पे, now validity of the course is one year, ये वन ईयर की वैलिडिटी आपको मिल रही है, ठीक है। प्लस इसमें टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको, वन ईयर वैलिडिटी मिल रही है, टेस्ट सीरीज मिल रही है, पीडीएफ नोट्स मिल रहे हैं, डेली बेसिस पे क्विजेज आपको मिलेंगे इसके अंदर, आप क्विजेज दे सकते हो, रोज़ अपनी प्रिपरेशन चेक कर सकते हो, टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी डेडिकेटेड एक, जो आपके जेके जो आपका एग्जाम है पीडब्ल्यूडीजे का, उससे रिलेटेड आपको एक पूरी कंप्लीट टेस्ट सीरीज मिलेगी, वैलिडिटी आपको वन ईयर मिल रही है, ठीक है। कॉस्ट देखिए कितनी, ना आपका फूडिंग का खर्चा होना है, ना लॉजिंग का खर्चा होना है, हाँ, कोई भी आपका खर्चा नहीं होना है, जस्ट थ्री थाउजेंड रुपीज़ का कोर्स है on JK Exam Cracker app, ठीक है। तो ये मेरे कुछ बेनिफिट्स थे ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन। मैं पहले ही बता दूं, मैं यहाँ पे क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा हूँ ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन, चॉइस आपकी है कि आपको चूज़ क्या करना है, आपको ऑनलाइन जाना है या फिर ऑफलाइन जाना है, ठीक है। मैं लास्ट ईयर बच्चों की सिचुएशन बता दूं, लास्ट ईयर मैं मार्च की बात बताता हूँ, कुछ बच्चों ने कहीं कहीं एनरोलमेंट कर ली थी अपनी OFFLINE COACHING में, फिर उनके साथ आ, क्या हुआ वहाँ पे पेमेंट भी कर दी सबने, लेकिन फाइनली एकदम से आपको पता है कि मार्च में ट्वेंटी थ्री मार्च को कम्प्लीटली लॉकडाउन लग गया था एंटायर कंट्री के अंदर। जब लॉकडाउन लगा तो उसके बाद OFFLINE COACHING स्टार्ट नहीं हुआ और उन बच्चों का फिर क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। तो यही मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अपने घर में रहिए, सेफ रहिए, और मेरे ख्याल से offline is not a better solution at present time, at the online is a better solution. Online आपका बेटर सॉल्यूशन है, आप ऑनलाइन जा सकते हैं, ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं। कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर एक और फ़ायदा ऑनलाइन का, जैसे आपके अभी जम्मू का तो आपका पीडब्ल्यूडीजी का बैच का एग्ज़ाम होना ही है, उसके अलावा एसएससी जेई जो मार्च में अभी शेड्यूल किया है प्री ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च, आप उसको भी जा सकते हैं, ठीक है। कुछ बच्चे डाउट करते रहते हैं कि सर हम एसएससी के लिए पढ़ें या फिर आ, जो मेरा जम्मू वाला एग्ज़ाम है जेई का, jkssb PWD je civil, उसके लिए पढ़ें। देखो बेटा, इंडिया में कोई भी जेई का एग्ज़ाम होगा तो मेरा बेंचमार्क तो एसएससी होगा ना, मेरा बेंचमार्क क्या होगा, एसएससी होगा, ठीक है। तो मुझे एसएससी का एक अपना बेंचमार्क सेट करना पड़ेगा ना। और कहीं भी अगर मैं तैयारी भी नहीं कर रहा हूँ तो मुझे अपना प्रिपरेशन लेवल तो पता चलेगा ना, एटलीस्ट मुझे अपना प्रिपरेशन लेवल ये पता चलेगा कि मैं अभी कहाँ लाई करता हूँ, ठीक है। हो सकता है मेरे मार्क्स हाँ अगर अच्छे आ रहे हैं तो मैं ये कर सकता हूँ कि हाँ मेरी तैयारी अच्छे ट्रैक पे, अगर मार्क्स अच्छे भी नहीं आ रहे होंगे तो मैं ये तो करूँगा कि मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, ठीक है। एक और बात, इस एग्ज़ाम में जो मान लीजिए चीज़ें मेन रखेंगी वो होगी डाटा। आप कितना डाटा याद रख सकते हैं, क्योंकि जो ज़्यादा डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम तो होगा नहीं, सबको पता है। हाँ, कंपटीशन थोड़ा डिफ़िकल्ट ज़रूर होगा, लेकिन एग्ज़ाम डिफ़िकल्ट नहीं आएगा। एग्ज़ाम सिंपल आएगा, ईजी आएगा, हल्के छोटे न्यूमेरिकल्स होंगे, जो ज़्यादा डिफ़िकल्ट न्यूमेरिकल नहीं होते, direct question base, direct formula base वो आपके न्यूमेरिकल्स होंगे। प्लस इसके अलावा कुछ डायरेक्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चंस जो डाटा बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो आपके क्वेश्चंस होने वाले हैं, ठीक है। जो सिंपल डाटा बेस्ड क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए होगा बेटा प्रॉपर रिवीजन। प्रॉपर अगर रिवीजन नहीं हो पाया तो कुछ भी डाटा आपको याद नहीं रहेगा। आई गारंटी, मैं गारंटी दे के साथ कह सकता हूँ कि अगर प्रॉपर रिवीजन नहीं हो पाया, टाइमली आपने सिलेबस कवर नहीं किया अपना, तो फिर दिक्कत हो जाएगी। एटलीस्ट आपको कम से कम, अगर आप आज से तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम दो महीने ऐसे चाहिए होंगे कि जो आप घर पे बैठ के बिल्कुल शांति से अपना प्रॉपर रिवीजन कर सकें, ठीक है। ठीक है, समझ में आया? तो आ, ये मेरे this is all about the online versus offline, ठीक है। ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन के मैंने बेनिफिट्स आपको बता दिए। ऑनलाइन में एक और मॉड्यूल आपका रहेगा। अब मान लो कुछ बच्चे आ, मेरे ऐसे हैं कि जिसको मान लीजिए किसी के आ, इस सॉइल मैकेनिक्स वीक है, ठीक है, और बच्चे ने ऑफलाइन ज्वाइन कर लिया, तो सॉइल मैकेनिक्स तो आपके कहने से तो सब्जेक्ट नहीं चलेगा, आपको तो वेट करना पड़ेगा ना उसका। ऑनलाइन में मॉड्यूल में एक ये भी फ़ायदा है आपका कि अगर मान लो सॉइल पढ़ना है, आप सॉइल के लेक्चर देख लीजिए, आपको फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ना है फ्लूइड के लेक्चर देख लीजिए, आपको सिंपली ओपन चैनल फ्लो के लेक्चर्स चाहिए तो open lecture open channel flow के लेक्चर्स आप देख सकते हैं। आपको स्पेसिफिकली सोम के अंदर डिफ्लेक्शन पढ़ना है तो ऑफलाइन में वेट थोड़ी ना करेंगे, ऑफलाइन वाला कोई पढ़ाएगा थोड़ी ना आपको कि आप ऑफलाइन जाएंगे, हाँ भी यार डिफ्लेक्शन पढ़ा दीजिए सर, मेरा आज मन डिफ्लेक्शन पढ़ने का है, क्या मन वो पढ़ाएगा आपको डिफ्लेक्शन? नहीं, जब टर्म्स आएंगे डिफ्लेक्शन की, जब चैप्टर स्टार्ट होगा तभी तो पढ़ाएगा ना। तो ये फ़ायदे आपके ऑनलाइन में हो सकते हैं, ठीक है। अगर आप ऑनलाइन में आपको सिंपली इस पर मान लो डिफ्लेक्शन करना है तो सिंपली आप डिफ्लेक्शन पढ़ लो यार, वहाँ पे आपको सिंपली हाइड्रोलॉजी पढ़नी है, हाइड्रोलॉजी पढ़ लो, एज your choice, ठीक है। तो ये मेरे बेनिफिट्स हैं ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन के, ठीक है। और बाकी अगर किसी की कोई क्वेरी है तो यहाँ पे नंबर दिए हुए हैं हमारे, लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में ऐप का, ऐप डाउनलोड नहीं की है तो अपनी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर अभी भी आ, किसी को क्वेरी है तो you can contact me, आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर देता हूँ now, contact contact at आप कांटेक्ट कर सकते हैं on this number.
इनके अलावा भी हमारा कुछ नंबर्स दिए होंगे, वहाँ पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ऐप का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा वीडियो के, वहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। वहाँ पे JK Exam Cracker डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो लास्टली यही है बेटा कि अगर आपको आप एनरोल करना चाहते हैं J K S S B J P W D batch के अंदर, now J K S S B, J K S B J E civil, J K S S B J E civil P W D batch के अंदर, तो मैं इसको बता दूँ, the cost is of three thousand rupees का ये आपका कोर्स है। इसमें जो बेनिफिट्स आपको मिलेंगे, सबसे पहला वन ईयर वैलिडिटी आपको मिल जाएगी। इसके अंदर आपको और क्या मिलेगा, डेली क्विजेज मिल जाएंगे आपको, ठीक है, डेली क्विजेज मिल जाएंगे इसके अंदर। इसके अंदर आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। और एक और बेनिफिट की फैकल्टी का कंसर्न, कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर हमारे डाउट कैसे क्लियर होंगे, तो डाउट बेटा आप कैसे क्लियर होंगे, जिस फैकल्टी ने जो सब्जेक्ट कराया है उसी का पेड बैच के अंदर उस फैकल्टी का कंसर्न फैकल्टी का नंबर दिया है, ठीक है। और उस कंसर्न फैकल्टी से आप क्या कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं और किसी भी टाइम अपने डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। ये सब मिलेगा। मे बी आपको टेस्ट सीरीज़ भी मिलेगी यहाँ के अंदर, you tell the test series, आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ भी मिल जाएगी। कंसर्न फैकल्टी का नंबर दिया है, उससे अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं, पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, डेली क्विजेज मिल जाएंगे। And the validity of the course is only one year, ठीक है। वैलिडिटी जो मिलेगी जिस डेट को आप परचेज करेंगे उससे एक साल तक आपकी वैलिडिटी रहने वाली है, ठीक है। ऑफर में जो अभी प्राइसेस हैं that is of three thousand rupees, ये आपकी लास्ट अमाउंट है थ्री थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। इतने में आपको कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपके अभी भी कोई डाउट है तो आप जो नंबर दिए उन पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप किसी ने एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो आपके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? चलिए, ओके, thank you.